डिर स्टूडेंट्स चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास 12 के लिए सब्जेक्ट फिजिक्स को पढ़ना जैसा की जानते हैं हम लोग पिछले क्लास में एक दो नुमेरिकल्स प्राबलेम को आपको खुद से ट्राइ करने के लिए दिये थे और उसमें लोगों को ना कुछ ना कुछ प्राबलेम आ रहे थी सॉलूशन में तो चलिए आज हमके क्लास में हम लोग देखेंगे कि जो पिछले क्लास में आंकिक प्रस्ट दिये हुए थे आंकिक प्रस्ट यानि कि numerical problem उस numerical problem को solve करेंगे ठीक है अब numerical problems क्या था और उस questions को दुराएंगे और फिर हम उसको solution को आज देंगे ठीक है तो पहले question था कि कोई एक अवतल लेंस है ठीक है जिसकी focus दूरी हमें दिया था दोस्तों focus के बारे में बात किया है कि उस अवतल लेंस के लिए हमको focus दिया था 4.5 cm ठीक है तो minus में करेंगे 4.5 cm सेंटिमेंटर के enfant की मैंन अब यू का बात करें वस्तुदूरी होता है तो वस्तुदूरी भी हमको आउतर लेंस में दिया था पंदरा सेंटिमेंटर तो यह माइनस लगाते हैं वाई तो यह चिन परिपाटी है पिक ओंतर लेंश में लगाते ही हैं इसको आप समझें फिर बोला गया कि प्रतिभीम बुदूरी निकाली यहीं कि भी का value निकालना है ठीक है और दो माध्यम का अपवर्तनांक दिया था जिसको हम लोग mu1 बोलते हैं और mu2 बोलते हैं तो mu1 का जो यहीं अपवर्तनांक है वो 2 दिया था और mu2 का अपवर्तनांक 4 दिया हुआ ठीक ह निकाल पाएंगे ठीक है तो इसके लिए एक हम लोग फार्मूला यूज करते हैं अब वर्तन का एक सूत्र है मूटू बाई भी माइनस मूटू बाई यू इज इक्वल टू मूटू माइनस मूटू बटा में आर समझ में आ रहे तो अब इसमें मूटू का मूटू का भी इसद्सकावेलो दिया है लेकिन op नहीं दिया है इस लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले आर निकालते हैं तो आर का फर्मूला क्या होता है तो इन्टू F, तो R का value हो जाएगा 2 in 2, F का value minus 4.5 है, तो इसलिए minus में रख देंगे 9, यानि जहां जहां R है, वहां रखना है minus 9, ठीक है, तो mu2 के जगा पे कितना रखेंगे, mu2 के जगा पे रखेंगे 4, mu1 के जगा पे रखेंगे 2, और B के cut value निकालना है, तो B का हम लोग B छोड़ दें रखेंगे, u के जगार पे रखेंगे 15, और R का value आया है minus 9, तो कुल मिलाकर यहां अब हम लोग पुना सूत्र से अगर चलेंगे यहां पे, पुना सूत्र से, सूत्र में क्या है, mu2 by V, तो mu2 का value था 4, और V का value निकालना है, तो V का V छोड़ दिए, minus, mu1 का value कितना है, 2, और बटा में U, तो U कितना है, U हम लोगों को पता है, U का value कितना, minus 15, ठीक है, U का value हो गया, फिर mu2 minus mu1, तो mu2 कितना, तो mu2 हो गया 4, minus mu1, mu1 कितना हुआ, तो mu1 हो गया हम लोगों को 2, ठीक है, और divided by R, R का value कितना है, minus 9, ठीक है, तो यहां हो जाएगा हम लोगों का 4 by V और माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया तो यहां हो जाएगा प्लस 2 बटा 15 दो बटा 15 is equal to यहां से 4 में से 2 गया कितना हो गया 2 by minus 9 ठीक है अब हम करेंगे क्या इसको जो है प्लस में है उसको उधर ले जाएंगे है ना तो 4 by V is equal to यह माइनस 2 by 9 already है देख पा रहे होंगे और यह वाला उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा 2 by 15 अब 9 और 15 का LCM लेंगे तो आपको पता है ना 9 और 15 का LCM होगा हम लोगों का 45 और इधर कितना होगा 4 बटा में V ठीक है अब 9 से यह 5 बार में कटेगा तो कितना होगा हम लोगों का हम लोगों का यहां होगा 9 और 15 का LCM 45 और 95 और 5 को माइनस 2 से करेंगे तो कितना होगा माइनस 10 और माइनस तो already है 15 को 3 से गुना करेंगे 15 यह 45 और 3 को 2 से करेंगे चो यानि कि यहां हम लोगों को होगा 4 by V is equal to minus 10 और minus 6 है ना तो minus 10 और minus 6 मिलकर कितना हुआ तो यह हो गया हम लोगों को minus 16 और यहां कितना 45 दोस्त अब हम करेंगे क्या यहां पर आप यहां तो यहां से तिर्शा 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 गुना कर लो या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि 16 में 45 या डिवाइड कर सकते हैं चलो आप कर लो 4 by V is equal to यहां किया आया तो minus 0.36 इसको डिवाइड करेंगे तो यह लगभग में आएगा ठीक है ऐसे point में और V आते जाएगा तो हम लोग 2 अंग तक लिए हुए हैं 36 अब करना क्या है यहां से लोग गलती कर रहे थे अगर मानलो भाई अगर 2 by X बराबर में अगर 4 रहता तो हम ऐसा थोड़ा ना करते कि X बराबर 2 into 4 यह अगर आप कर रहे हैं आप गलत कर रहे हैं अगर आप सोचो कि X का वेलू अगर इतना रख रहे हो कितने लोग क्या कर रहे हैं ना 2 by X बराबर 4 रहेगा ना तो X का वेलू इसको इसको गुना कर दे रहे हैं चलो आप गुना कर लो चार से ना आप गुना कर दो यह दोस्त गलती होता है यहां पर इसलिए गलती होता है क्योंकि आप इस रूल्स को समझ यह 4 by V है और इसको कुछ नहीं लिख सकते हैं तो माइनस 0.36 बटा 1 लिख सकते हैं न अब जब तिर्चा तिर्ची गुना करेंगे तो 4 को 1 से हो जाएगा यहां फिर 4 और इस इक्वल टू इसको V से न मल्टिप्लाई करेंगे तो माइनस 0.36 इंटू V और V का मान निकालना है तो इससे डिवाइड करेंगे समझ में आ रहा है यानि कि V का वैलू जो होगा 4 में माइनस 0.36 से डिवाइड करने पर तब आएगा यानि कि आपका प्रॉब्लम यह था कि हम लोग सर 2 बाई X को अगर हम लोग यहां पर 4 था तो X का जगा पर 2 इंटू 4 क्यों नहीं कर सकते हैं तो आप करिए कोई दिकत ने हैं लेकिन करने के बाद भी LHS में उतना रखेंगे तो 4 आना चाहिए कहा आ रहा है नहीं आ रहा है इसलिए आपका सॉलूशन जो है गलत है आप एगर ऐसा समझ पा रहे है तो ऐसा बिलकुल सॉलूशन गलत है आप इसको सिंपल वे में आप देख लो ना वई इधर 2 बाई X बराबर अगर 4 है तो हम इसको लिख सकते ना है 2 गुना 1 बाई X बराबर में 4 और X का भेलू निकालना है तो दू गुना में है ना तो भागा करेंगे सिंपल वे में है ना तो यहां पर हम लोग 2 को 4 से डिवाइड कर देंगे तो कुल मिला कर अगर देखा जाएगा तो हम लोगों को यहां पर थोड़ा सा माइनर मिस्टेक प्रोड़ा था इसलिए आपको आनसर में प्राबलेम आ रहा था चलिए next question को देखते हैं क्या बोला जा रहा है question this फर्स्ट कोशन था सेकेंड कोशन सेकेंड कोशन कुछ ऐसा बोल रहा है कि इस बार ना उत्तर लेंस है ठीक है इस बार उत्तर लेंस है और उत्तर लेंस में हमको फोकस निकालना है तो फोकस वाट इसमें बोला जा रहा है कि वस्तु दूरी जो है टेन सेंटेमिटर में है तो म प्राथमिक माध्यम जो है 2.5 था और द्वितियक माध्यम अमलूगों को 4 था ठीक है अब इसको अमलूगों को निकालना है तो यह किस फर्मूले पर आएगा ज़रा बात कर लेते हैं तो सबसे पहले एफ का वेलू निकालना है तो यहां से आप एक यूज किजिए फर्मूला सूत्र से मुटू वाई वी माइनस मिवण बाई यू मुटू माइनस मिवण अपन में R यहां सबका वेलू दिया है आप यहांसे R निकाल लिजे और R और एफ में रिलेशन होता है आर बराबर टू एफ तो आर का मान जितना आएगा ना उसको दो से डिवाइड कर देना है ठीक है तो यहां पे हम लोग करेंगे क्या म्यूटू के जगा पर रख देंगे फोर बाइव भी वी के जगा पर एट माइनस म्यूवन के जगा है टू पॉइंट फाइप बटा यू क हम लोग लिख सकते हैं वर्न भाइटू अभी यह मानक मैनस क्या हो गया कट गया तो प्लस टू पॉइंट फाइफ बटा में टेन और इसमें से इसको हटाएंगे तो आएगा कितना 1.5 बटा में आर अब टू और गेन का ऐल्स इन को कितना ओगहा तो टू और टैन का एल सी 10 और टूए यह वान बार में कटेगा और फॉकर ओन से मल्ट्रेपल करेंगे तो 5-Г canco 10 से एक बार में मैं लोट पल करेंगे और एक और 2.5 से और इक दू पॉएंट फाइब से गोना करेंगे तो है कि यहां से इसको इसको मल्टिपल करेंगे तो इसको इसको मल्टिपल करेंगे तो आएगा तो यहां हम लोग 15 बट्टा 7.5 तो इसको हम लोग कितना बार में कटेंगे दो बार में, तो R का value कितना आ गया, 2, तो R का value 2 आ गया, तो F का value निकालना है, तो R बराबर हम लोग जानते हैं न, R बराबर क्या होता है, 2F, तो R के जगा पर 2 रखेंगे, बराबर में 2F, तो F का value निकालना है, तो 2 इधर गुना में है, तो इधर जाएगा तो वागा में, तो इसलिए F का value जो आएगा हम लोगों को 1 cm फोकस आएगा तो कुल मिलाकर आप देख पा रहोंगे चीजों को तो कुछ इस तरीके से solution करेंगे जिन लोगों को problem है ये दोनों questions को ध्यान से देखेंगे फिर भी अगर किनी को problem होगा तो आप जरूर contact करेंगे तो दोस्तो आज के लिए इतना ही और फिर हम लोग मिलते हैं अगले class में अगले new topics के साथ तो धन्यवाद